So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स आपको मिलने वाली है, तो प्लीज़ चेकआउट कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे एच ए एल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को हम डिस्कस कर लेते हैं। पाँच हज़ार एक सौ उनचालीस रुपये के लेवल पे इसने क्लोजिंग दी। सत्ताईस रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड स्टॉक में गिरावट नजर आती है। मॉर्निंग में ही स्टॉक अगर आप देखो वन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के अराउंड गिर गया, बट उसके बाद स्टॉक में एक अच्छी बढ़त देखने को मिली। नाइन्टी टू पॉइंट एटी रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखोगे स्टॉक में अच्छी तेजी नजर आ जाती है। पिछले पाँच दिनों की अगर हम बात कर ले तो पिछले पाँच दिन में स्टॉक तीन सौ सोलह रुपये बढ़ा है। एक महीने की बात करें स्टॉक एक हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये बढ़ा है और उम्मीद है कि स्टॉक में आगे भी ऐसे ही रिटर्न्स हमें देखने को मिलेंगे। और डे बाय डे स्टॉक में अगर देखें अच्छे ट्रेड्स यहाँ पर बन रहे हैं जो हम टेलीग्राम चैनल पे अपडेट्स भी करते हैं इन लेवल्स को। तो बिल्कुल यहाँ पर हमने जो चीज़ें डिस्कस की थी उसके हिसाब से स्टॉक में जो एक्सपेक्टेड था वैसे रिटर्न्स नहीं मिले, बट कुछ पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पर गेन किया। जैसे ये वाला लेवल हमने यहाँ पर कैच किया था। तो यहाँ पे अगर देखें हमें, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे स्टॉक से कि ये जो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है इसमें अगर ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ से स्टॉक में एक अच्छा जंप हमें देखने को मिल सकता है, एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है अगर ब्रेकआउट मिला तो। तो यहाँ पर अगर देखें आज, अ, स्टॉक यहाँ पे मार्केट जैसे ही ओपन हुआ तो स्टॉक में हुआ क्या एक्चुअल में, तो इस पर्टिकुलर रेंज से ही इसने रेजिस्टेंस ले लिया और एक फॉल बता दिया। जो पहले भी अगर हम देखें तो यहाँ से रेजिस्टेंस था, यहाँ से रेजिस्टेंस था, तो एग्जैक्टली इसी पॉइंट से इसने रेजिस्टेंस लिया। तो उम्मीद थी कि यहाँ पर ये सपोर्ट लेगा क्योंकि एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, मल्टीपल टाइम यहाँ पर ये सपोर्ट भी ले चुका था। तो उम्मीद कर रहे थे हम कि यहाँ पर एक सपोर्ट के बाद स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ। एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना, यहाँ पर ब्रेकआउट, अ, सपोर्ट नहीं लिया इसने, अ, सीधा एक फॉल देखने को मिला, बट एक वी शेप रिकवरी स्टॉक ने बताई। फिर यहाँ से ही साइडवेज रहा, फिर हम वेट करने लग गए यहाँ से ब्रेकआउट का। ब्रेकआउट नहीं मिला, बट ये जो रेंज है इसके ऊपर ये नहीं जा पा रहा था और एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाने की इसने कोशिश यहाँ पर कर दी। बिल्कुल एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाया इसने, तो हमने क्लियर कर दिया था कि आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक में एक जंप आ सकता है। एग्जैक्टली वो चीज़ हुई, बट ये ऊपर प्रॉपर नहीं जा पाया, स्टॉक सीधा डाउन साइड की ओर आ रहा है और इस पर्टिकुलर रेंज पे हो सकता है सस्टेन करके एक अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम अगर देखें तो स्टॉक को, स्टॉक के ऊपर फोकस कर रहे हैं। अच्छी रैली स्टॉक बताता तो है, बट यहाँ पर अगर देखें आज हमें मोमेंटम नहीं मिला। प्रीवियस ट्रेडिंग सीजन्स की भी अगर हम बात कर ले, एसेंडल टाइप ट्रायंगल के बाद एक बड़ा जंप आया था, फिर उसके बाद फॉल आया, फिर यहाँ पर हम उम्मीद कर रहे थे कि सस्टेन करके एक अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले, बट वो चीज़ें आज यहाँ पर नहीं हो पाई। तो वेट करेंगे कल क्या पैटर्न्स क्रिएट होते हैं, बट कल हमें उम्मीद है कि स्टॉक में एक अच्छी रैली हमें देखने को यहाँ पर मिल सकती है।
अब बात करते हैं बी ई एल की। B E L Bharat electronics limited की बात करेंगे। दो सौ चौरानवे रुपये बीस पैसे पे क्लोजिंग दी। मॉर्निंग में गैप अप हुआ था बट उसके बाद बड़ा फॉल आया, लगभग ग्यारह रुपये शेयर गिर गया। फिर उसके बाद स्टॉक में एक रिकवरी हमें देखने को मिली तीन रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड। तीन रुपये तक की गिरावट आज रही है, बट पिछले पाँच दिन की बढ़त देखो और एक महीने की बढ़त देखो, बेहतरीन रिटर्न स्टॉक ने यहाँ पर दिया है। यहाँ पर हम बात कर ले तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक बड़ा ऑर्डर दिया गया है। Small cap stock jumps after company received and order from B E L worth ninety crore. तो यहाँ पर नब्बे करोड़ का एक बड़ा ऑर्डर यहाँ पर दिया गया है और कंपनी का नाम है एक्सिस कैट्स टेक्नोलॉजी लिमिटेड। एक छोटी सी कंपनी है जिन्हें यहाँ पर अगर देखें एक नब्बे करोड़ का ऑर्डर दिया है। नब्बे करोड़ का ऑर्डर दिया है यहाँ पर supply of radar processing system. Radar processing system को सप्लाई करने के लिए चीज़ें यहाँ पर दी गई है। तो बिल्कुल कंपनी यहाँ पर अगर देखें स्टॉक का प्राइस है पाँच सौ सात रुपये जीरो पाँच पैसे का, चार रुपये पैंसठ पैसे तक की आज गिरावट रही, बट मॉर्निंग में स्टॉक ने अच्छे हाई लगाया था, पाँच सौ सत्ताईस रुपये तक के जंप स्टॉक ने बताया था। फिर उसके बाद स्टॉक जो है कंटिन्यू गिरता हुआ नजर आया। बट एक बड़ी चीज़ यहाँ पर है, बी एल की ओर से इन्हें ऑर्डर मिला है और बी एल में भी हमें उम्मीद है कि हमें आने वाले टाइम में एक अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। अच्छी तेज़ी हम एक्सपेक्ट करते हैं इस स्टॉक से, बट आज यहाँ पर कुछ खास रिटर्न्स हमें देखने को नहीं मिले। तो यहाँ पे अगर हम देखें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं आपको बताऊँ तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऊपर की रेंज ब्रेक होने के बाद स्टॉक में एक बड़ा जंप देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर देखें मॉर्निंग में गैप अप हो गया, काफ़ी अच्छे बड़े जंप लगा इसने, पर उसके बाद स्टॉक गिरता हुआ नजर आया और इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के अराउंड ही ट्रेड करता रहा। और वही अगर हम बात कर ले अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स आपको किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो ए वाली ट्रेड लाइन अगर आप देखोगे, ए ट्रेड लाइन एक I am P trade line साबित होने वाली है। तो इस ट्रेड लाइन के अराउंड अगर आप देखोगे ए शेयर सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया था, सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, अगेन सपोर्ट लेके स्टॉक में उम्मीद है कि एक अच्छे जंप यहाँ पर हमें देखने को मिला है। तो देखना होगा स्टॉक में आगे आ, क्या होता है, स्टॉक में किन लेवल्स के बेसिस पे ये शेयर आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पर अगर देखें ऊपर से इसका रेजिस्टेंस भी ये फेस कर रहा है, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी हम इसे कंसिडर कर सकते हैं। तो ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। उम्मीद है कि स्टॉक में यहाँ से एक अच्छे रिटर्न्स हमें यहाँ पर देखने को मिला है। साथ ही अगर देखें ऊपर की जो रेंज है, ये रेंज भी ब्रेकआउट यहाँ पर अगर कर देता है, इस रेंज को भी अगर ये ब्रेक कर देता है तो स्टॉक में यहाँ से एक बड़ी रैली देखने को मिल सकती है। आज ब्रेकआउट भले ही फेल हुआ, बट कल अगर ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक में एक तेज़ी हम एक्सपेक्ट इससे कर सकते हैं। तो देखेंगे आगे क्या होता है। अब बात करते हैं एक ऐसे शेयर की जो देने जा रहा है split, Dewangal sugar company limited की बात करें तो टेन एस टू वन का स्प्लिट है, इकतीस मई 2024 से पहले बाय करना होगा तभी इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए इकतीस मई 2024 से पहले बाय करो, टेन एस टू वन का स्प्लिट मिल जाएगा। एक शेयर के बदले आपको सौ शेयर्स मिलेंगे, दस शेयर में टूटने वाला है, सौ शेयर्स के बदले हज़ार शेयर्स में टूट जाएगा। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो उनका एनालिसिस कर लो। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल।